हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल zig zag technical में। दोस्तों आज बात करेंगे डेल्टा सर्वो ड्राइव में अलार्म नंबर 011 क्यों आता है। तो अगर हम बात करें अलार्म जो 011 है वो हमारा A S D A series की जितनी भी सर्वो ड्राइव्स हैं उनमें ये देखने को मिलता है। और इसका जो मेन रीज़न होता है उसको आने का ये होता है इनकोडर के साथ में कोई प्रॉब्लम है। तो इनकोडर के साथ में क्या-क्या प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, उसे आप किस तरीके से ट्रबल शूट करेंगे, उसी के ऊपर ये वीडियोस हैं। तो आगे बने रहिए मेरे साथ में और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए इस तरीके के इलेक्ट्रिकल ट्रबल शूटिंग वीडियोस को देखने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं कि क्या-क्या रीज़न हो सकते हैं इनकोडर के साथ में। तो दोस्तों ये है हमारा एक सर्वो ड्राइव। तो इस पे हमारा जो सी एन टू जो पॉट होता है, सी एन टू, यहाँ पर हमारा इनकोडर के कनेक्शन होते हैं और ये है हमारा एक इनकोडर। अगर इनकोडर की बात करें तो इनकोडर का जो काम होता है वो पोजीशन की कैलकुलेशन करना होता है, चाहे वो पोजीशन मोटर के शाफ्ट की हो। जनरली क्या है कि जो इस तरीके की ड्राइव्स रहती हैं उनमें मोटर जो असेंबल होती हैं, मोटर के साथ में जो कनेक्शन होते हैं ड्राइव के, उन मोटरों के पीछे हमारा इनकोडर लगा रहता है। जो हमारी जो मोटर घूमती है तो उसकी शाफ्ट की जो पोजीशन है उसकी कैलकुलेशन करने के लिए कि कितने राउंड घूम गया, कितना आ, सर्कल, कितने साइकिल ये चल गया है, तो उसकी जो कैलकुलेशन होती है वो जो फीडबैक सिस्टम में फीडबैक जो देता है वो इनकोडर का काम होता है। तो इनकोडर का जो काम है, जो मोटर का जो शाफ्ट की जो कैलकुलेशन करना है कि कितना राउंड घूम गया, या फिर यह इनकोडर हो सकता है हमारे किसी पोजीशन ऐसी प्रोसेस पर लगा हुआ हो जहाँ पर हमने किसी जैसे पाइप की साइज़ का कैलकुलेशन चल रहा है या फिर कोई प्रोसेस की साइज़ का कोई कैलकुलेशन चल रहा है तो वहाँ पर लगा हुआ हो, तो उसके अकॉर्डिंग हमने फीडबैक हमको मिलता है कि कितना चलना है, कितना रुकना है। अगर उसके जो कम्युनिकेशन पे कोई इफ़ेक्ट आता है, अगर ये जो कम्युनिकेशन है इन दोनों के इनकोडर और ड्राइव के बीच में कोई प्रॉब्लम आ गई है, कोई वायर रिलेटेड हो या फिर कुछ और रिलेटेड हो, तो जो अलार्म नंबर 011 है वो आता है। तो अगर हम क्लियरली बात करें कि क्या-क्या रीज़न है, तो उनके ऊपर मैं बताता हूँ कि अगर जो पहला जो रीज़न है वो ये हो सकता है, जो मोस्ट प्रोबेबली हमें फील्ड में देखने को मिलता है किसी भी इंडस्ट्री में, वो ये होता है लूज़ कनेक्शन का। लूज़ कनेक्शन हो जाते हैं कई बार चलते चलते, हमारी वाइब्रेशन होती है मशीन्स में, बहुत बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन होती है, या फिर कभी इस तरीके के काम किए जाते हैं पैनल्स पे, या फिर कुछ ऐसे काम किए जाते हैं जिनकी वजह से ये वायरिंग क्या है लूज़ हो जाती है। जैसे ये कनेक्टर हैं, ये कनेक्टर क्या है कि मोटर के के साथ में भी अगर लेंथ ज़्यादा है तो उसमें बीच में कनेक्टर यूज किए जाते हैं, और यहाँ पर सी एन टू जहाँ पर ये है यहाँ पर भी हमारा कनेक्टर यूज़ होता है। तो कई बार इन कनेक्टर्स के बीच में जो आ, हमारी टाइटनिंग है वो ढीली पड़ जाती है तो उसकी वजह से ज़ीरो वन वन अलार्म आता है। तो पहला रीज़न तो ये है कि लूज़ कनेक्शन इसमें हो सकता है। और दूसरा जो रीज़न है ये है कि इनकी जो वायरिंग है, ये जो वायरिंग की हुई है इसमें जो वायर केबल जो इसमें आती है, अगर ये कहीं से बेंड हो गई है, टूट गई है या ब्रेक हो गई है, कोई भी वायर इसके अंदर की जो इंटरनल वायरिंग है वो अगर ब्रेक हो गई है तो अलार्म आएगा। तो आपको इस बात को ध्यान देना पड़ेगा कि जो इनकोडर के कनेक्शन है वो प्रॉपर हैं कि नहीं है। तो सबसे पहले आपको यही चीज़ चेक करनी है, उससे ज़्यादा आपको ऊपर नहीं जाना है, तो इससे आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अगर उसके बाद भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना है दोस्तों, ये उसके बाद आपको दोस्तों इस पे जो है, ये जो आपकी मोटर है इसके पीछे इस तरीके का इनकोडर हो, लगा होता है, तो इसकी स्क्रू आप खोलेंगे तो चेक कर लीजिए कि ये जो वायरिंग है, ये वायरिंग के साथ में भी एक कनेक्टर रहता है, क्योंकि जनरली लोग इस मोटर के साथ में जो इनकोडर होता है उसको खोलते नहीं है पीछे से। तो कई बार ऐसा होता है कि कहीं पर वायर और जो केबल इसमें साथ में लगी हुई है खिंच जाती है, तो इसके साथ में जो कनेक्टर है वो भी ढीला हो जाता है। तो इसको भी आप प्रॉपरली चेक कर लें, क्योंकि इसके जो कनेक्शन होते हैं यहाँ पर से अलग से होते हैं। इस कनेक्शन को तो हम देख लेंगे, लेकिन जो ये जो कनेक्शन है इस कनेक्शन को भी देखना बहुत ज़रूरी है कि कहीं ऐसा तो नहीं इसका कनेक्टर ढीला हो गया है। तो इसमें हल्का सा आप एयर ब्लो कर सकते हैं और चेक कर सकते हैं। इससे ज़्यादा आप इसको डिस्टर्ब नहीं करना है इनकोडर को, क्योंकि एक बहुत ही सेंसिटिव डिवाइस होती है। इस पर काम करने में आपको हो सकता है कि चीज़ें डिस्टर्ब ही हो जाएं अगर आप इसे ज़्यादा डिस्टर्ब करेंगे तो इनकोडर को। तो ज़्यादा डिस्टर्ब ना करते हुए जनरली आप देखेंगे कि कनेक्शन प्रॉपर है कि नहीं है। इसके अलावा आपको इसको कुछ नहीं करना है। उसके बाद भी अगर, अगर इस तरीके की प्रॉब्लम्स रहेंगी तो जनरली मोस्ट प्रोबेबली केसेस ऐसे होते हैं कि हमारी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाती है। अगर उसके बाद भी हमारी प्रॉब्लम सॉर्ट नहीं हो रही है तो आपको दोस्तों ये मोटर को चेंज करना पड़ेगा और इनकोडर को, हो सकता है मोटर के अंदर इंटरनल कुछ फॉल्ट है उसकी वजह से वो घूम नहीं रहा है, या फिर इनकोडर में यहाँ पर सिग्नल नहीं मिल रहा है, कने शाफ्ट के साथ में कोई इशू आ गया है, जाम हो गया है, उसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ रहा है। पर मोस्ट प्रोबेबली इनकोडर के साथ में ये प्रॉब्लम होती है, तो आप इनकोडर को आप रिपेयरिंग के लिए या फिर चेंज कर सकते हैं। रिपेयरिंग तो इसको कोई करता नहीं है ज़्यादातर मोस्ट प्रोबेबली, लेकिन आप इसे चेंज करवा के, ट्यून करवा के फिर से आप अपने सिस्टम में लगा सकते हैं। तो ये जो प्रॉब्लम है टोटली ज़ीरो वन वन जो अलार्म है वो हमारा इनकोडर रिलेटेड ही है, तो इसको आपको ध्यान देना है और इस तरीके से आपको ट्रबल शूट करना है। तो धन्यवाद दोस्तों मेरा वीडियो देखने के लिए। इस तरह के ट्रबल शूटिंग वीडियोस देखने के लिए, automation related, utility related videos देखने के लिए बने रहिए मेरे साथ और लाइक कीजिए इस वीडियो को और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। धन्यवाद दोस्तों।